तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज हम बात करेंगे लौकी के पौधे के ऊपर एक ऐसा बेहतरीन फर्टिलाइज़र बताएँगे दोस्तों, जिसको डालने के बाद आपका भी लौकी का पौधा कुछ इसी तरीके से हो जाएगा। देख सकते हैं इसमें कितने ज़्यादा अभी फल लग रहे हैं और इसको हमने किसी भी मचान वगैरह में नहीं लगाया, ये नॉर्मली समतल ज़मीन पे लगा है और इनका फैलाव देख सकते हैं, ये लगभग एक से दो पौधा है। काफ़ी ज़्यादा दोस्तों ये देखने को मिल रहा है, फैल रहा है। और यदि आपने भी अपने घर में लौकी के पौधे लगाए हुए हैं तो आज हम आपको एक ऐसा बेहतरीन फर्टिलाइज़र तैयार करना सिखाएंगे, जिसको डालने के बाद दोस्तों आपका भी लौकी का पौधा इतनी तेज़ी से फैलने शुरू हो जाएगा। और एक पौधा दोस्तों इनकी पत्तियों की चौड़ाई देख सकते हैं, एक एक देखें तो दो दो फीट चौड़ा जो पत्ते हैं इनके दोस्तों, काफ़ी चौड़े चौड़े पत्ते हैं। इतने चौड़े लौकी के पत्ते आपने शायद ही देखे होंगे। और इनमें से हमने दो से तीन फल की हार्वेस्टिंग कर लिया है और अभी भी बहुत ही अच्छी क्वालिटी की इनमें फल वो लगे हुए हैं, देख सकते हैं। अभी ये जो लौकी का फल आप देख रहे हैं लगभग छः से सात इंच के आसपास है और काफ़ी तगड़ा फल देखने को मिल रहा है। एकदम गहरे हरे रंग के जो आप साइज़ देख रहे हैं। और ये दोस्तों लगभग डेढ़ से दो किलो होगा जो फल है, ये ज़्यादा बड़ा नहीं होगा। और यही डेढ़ से दो किलो जो साइज़ होती है दोस्तों, काफ़ी अच्छा माना जाता है मार्केट हो या फिर खाने के लिए। तो ये पूरी तरीके से देखा जाए तो दोस्तों काफ़ी अच्छा और अपने घर में उगा हुआ फल है। और वेल दोस्तों आपको चलिए हम फर्टिलाइज़र तैयार करना सिखाएंगे। अभी आप जो ये फूल देख रहे हैं ये मेल फूल है और मादा फूल में दोस्तों फल लगते हैं, तो मेल और फीमेल दोनों फूल होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। यहाँ पर देखिए छोटे-छोटे ब्रांचेसों में दोस्तों इनके फूल लग फूल और फल लग रहे हैं। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, तो ओवरऑल देखिए दोस्तों तो पौधे की कंडीशन अभी काफ़ी अच्छी है, किसी भी प्रकार की हमें कोई न्यूट्रिशन की जो कमी है वो दिखाई नहीं दे रही है। तो यदि आपने भी अपने घर में लगाए हुए हैं तो चलिए फर्टिलाइज़र तैयार करना आपको सिखा देते हैं। ज़्यादा कुछ चीज़ों की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, नॉर्मली दो तीन चीज़ फर्टिलाइज़र को आपको उपयोग करना है। आपको लेना है लगभग एक से डेढ़ लीटर पानी, क्योंकि लौकी का पौधा काफ़ी मैच्योर हो चुका है। और देखिए मेरे हाथ में ये जो आप सफ़ेद, हल्का सफ़ेद रंग की चीज़ देख रहे हैं, ये नाइट्रोजन है। और एक बड़ा दाना में देख सकते हैं ये सफ़ेद रंग की, ये डाई अमोनियम फास्फेट है। और ये जो आप देख रहे हैं दोस्तों काले रंग की, इसको जाइम बोला जाता है, ये सी बीट, इसको सी बीट के नाम से भी जाना जाता है। और ये दोस्तों पूरी तरीके से जो सी बीट है वो जैविक होता है। इन तीनों चीज़ों का मिश्रण दोस्तों हमें तैयार कर लेना है किसमें, पानी में, एक लीटर पानी में। और यदि आपका जो मिट्टी है, पौधे की मिट्टी गीली है, तो डायरेक्ट आप इन तीनों फर्टिलाइज़र को मिला के आप अपने पौधे में दे सकते हैं। बताना चाहेंगे ये आपको लोकल के जो खाद दुकान होती है वहाँ पर बड़े आसानी तरीके से मिल जाएंगे। और लगभग एक से दो मिनट आपको दोस्तों इसको इसी तरीके से छोड़ देना है, या फिर आप हिला दीजिए तो ये थोड़ा सा जल्दी से घुल जाएगा। और आप यदि इसको नहीं हिलाते तो आप एक से दो मिनट छोड़ दीजिए, ये उस पानी में पूरी तरीके से घुल जाएगा। और हमारा जो फर्टिलाइज़र है दोस्तों वो तैयार हो चुका है। अब इसका प्रयोग हमें कर देना है अपने लौकी के पौधे पर। तो चलिए पौधे के पास चलते हैं।
तो यहाँ देखिए दोस्तों, घर के बगल में ही लौकी का पौधा लगा हुआ है और बहुत ही अच्छी कंडीशन में इनका हमें जो ग्रोथ है वो दिखाई दे रहा है। और ये देखिए दोस्तों, इनकी जड़ें आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से एक पौधा है और इनका जड़ें काफ़ी तगड़ा है और हमेशा हम समय समय पर दोस्तों इनमें वर्मी कंपोस्ट और जो गोबर की खाद है वो देते रहते हैं। तो यहाँ की जो मिट्टी आप देख ही रहे हैं कितनी ज़्यादा भुरभुरी है और मल्चिंग के लिए हम जो पत्ते, पौधे के पत्तियाँ होती है उनको रख देते हैं। इससे इनकी जड़ों की जो मिट्टी है काफ़ी लेट सूखती है और इसमें नमी बरकरार रहती है। तो आपको अब क्या करना है, यहाँ की जो भी खरपतवार वगैरह होगी उसको निकाल के फेंकना है और फेंक दीजिएगा। इससे क्या होगा कि जो मेन हमारा जो लौकी का पौधा है उसके जड़ों को काफ़ी ज़्यादा ऑक्सीजन मिलेगी, इससे फैलाव काफ़ी तेज़ी से होना शुरू हो जाएगा। तो अब दोस्तों हमारा फर्टिलाइज़र हमने यहाँ पर ले लिया है और सभी को दोस्तों यहाँ पर हम एक से डेढ़ लीटर जो फर्टिलाइज़र तैयार किए हैं इसको यहाँ पर डाल देंगे। और जो खाद की फर्टिलाइज़र की मात्रा है लगभग हमें सौ से डेढ़ सौ ग्राम तीनों चीज़ों को लेना है। तो चलिए मैं इन सबको यहाँ पे डाल देता हूँ। तो इसका उपयोग दोस्तों आप महीने में एक से दो बार अवश्य करिएगा और साथ में यदि आप वर्मी कंपोस्ट उपलब्ध होता है तो उसको समय समय पर देते रहिए। और रही बात दोस्तों जो गोबर की खाद है तो उसकी कमी आप नहीं करिएगा। बाकी लौकी के पौधे की साइज़ आप देख सकते हैं कितना तेज़ी से फल रहा है। सिर्फ एक पौधा दोस्तों, शायद ही आपने ऐसा पौधा वगैरह देखा होगा इतना ज़्यादा फैलते हुए। और इनकी जो अभी भी फैलाव जारी है और नए नए इनमें से ब्रांचेस ब्रांच है जो निकल रहे हैं, काफ़ी अट्रैक्टिव दोस्तों देख सकते हैं जो ऊपरी हिस्सा है। वेल दोस्तों वीडियो को ऐसा लगा है कमेंट में ज़रूर बताइएगा और इसी तरीके के नए नए अपडेट के लिए प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। मिलते हैं किसी और नए वीडियो में नए अपडेट के साथ। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। देखिए किस तरीके से छोटे छोटे नए नए जो ब्रांचेस जो लौकी के छोटे छोटे फल हैं वो निकल रहे हैं।